Hello friends, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज हम हाजिर हैं एक नए एक्सपीरियंस के साथ जो कि हम आपके साथ शेयर करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हम एक कलर पर चर्चा करेंगे। ये कलर है हमारा निशा का, जो कि चॉकलेट ब्राउन कलर है। हंड्रेड परसेंट ग्रे कवरेज करता है, नो एमोनिया है। इसके साथ हमें ये सब चीज़ें मिली हैं। थर्टी मिनट्स इसे हमें अपने हेयर पर रखना है। आपके कैसे भी हों, grey, black, brown, after applying this colour आपको इस तरह का रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पर इन्होंने इंस्ट्रक्शंस दिया है कि आपको इसे यूज़ करने से पहले एक बार स्किन हाइपर सेंसिटिविटी टेस्ट कर लेना है। अगर किसी भी प्रकार का आपको रिएक्शन या एलर्जी होती है तो आप इसे स्किप करिए। यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स दे रखे हैं और सभी में अधिकतर केमिकल्स का ही यूज़ किया गया है। बाकी इतने हार्श केमिकल्स नहीं हैं इसमें। पैक के अंदर देखते हैं, हमें मिला है hair colourant, developer, conditioner, brush, leaflet और ये ग्लव्स मिले हैं। दोस्तों, अब आपको इसे यूज़ कैसे करना है। दोस्तों, सबसे पहले आपके हेयर वॉश होने चाहिए, उसमें ऑयल बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। सेकंड, अपनी हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग आपको कलरेंट एंड डेवलपर को वन थर्ड का रेशो में अच्छे से मिक्सअप कर लेना है और डेवलपर को यूज़ करने से पहले एक बार बॉटल को शेक कर लीजिएगा। अगर आपका लेंथ ज़्यादा है तो मुझे लगता है आपको ये पूरा ही लगाना पड़ेगा। उसके बाद आपको थर्टी मिनट्स के लिए अपने हेयर्स पर अप्लाई करना है और हेयर्स पर लगाने से पहले आप पेट्रोलियम जेली को अपनी स्किन पर एक बार टच ज़रूर करवा लीजिएगा, जिससे कि आपकी स्किन पर कलर ना आए। अगर आपके पास ब्रश ऑलरेडी है तो इस ब्रश को आप स्किप कीजिएगा एंड थर्टी मिनट्स आपको इसे अपने हेयर्स पर अप्लाई करना है। थर्टी मिनट्स के बाद आपको अपने हेयर को सिर्फ नॉर्मल वाटर से वॉश करना है एंड then आपको अच्छे से वॉश करने के बाद आपको ये कंडीशनर अप्लाई करना है। ये कंडीशनर करीबन आपको थ्री मिनट्स अपने हेयर्स पर रखना है। थ्री मिनट्स वेट करना है आपको। इन थ्री मिनट्स में आप आ, क्योंकि बाथरूम में आप वॉश लेकर तो जाएंगे नहीं, तो आप कोई गाना गुनगुना सकते हैं या फिर काउंटिंग कर सकते हैं, जिससे कि आपका टाइम भी पास हो जाए और आप और ये अपना असर भी दिखा दे। चलिए मैं आपको अपने हेयर्स पर इफ़ेक्ट दिखाती हूँ। मैंने सिर्फ टचिंग किया है, ज़्यादा मैंने नहीं लगाया है, सिर्फ टचिंग के लिए मैंने इसे यूज़ किया था और कैसा इसका असर रहा मैं आपको शो करती हूँ।
Mm.
दोस्तों, आप मेरा शेड देख सकते हैं। ये क्योंकि मैंने बताया जैसे कि चॉकलेट ब्राउन कलर है, तो ये मुझे मिक्सअप शेड मिला है, ब्लैक एंड ब्राउन का मिक्सअप शेड है। और क्योंकि मैंने कंडीशनर कंडीशनर का इसके बाद यूज़ किया था तो बालों में शाइन आई है, बाल एकदम सिल्की स्मूथ हो गए हैं। तो ये था मेरा रिज़ल्ट।
दोस्तों, अभी ये जो मैंने आपको जैसे शेड दिखाया, अभी ये कितने लंबे समय तक रहेगा ये तो अभी कुछ कह नहीं सकती क्योंकि मैंने इसे हाल ही में ही यूज़ किया है और केवल एक दो दिन ही हुए हैं। जैसे कि इसमें लिखा है rich bright long lasting hair colour, तो ये कितना लॉन्ग लास्टिंग रहेगा ये तो थोड़े समय के बाद ही पता चलेगा। तो दोस्तों, ये था मेरा एक्सपीरियंस। बाकी मुझे कुछ एलर्जी वगैरह या रिएक्शन नहीं हुआ है इसको यूज़ करने के बाद। और जैसा मैंने बताया आपको, मेरे हेयर सिल्की स्मूथ और शाइनिंग भी आई है। बाकी आगे देखते हैं कितना लंबे समय तक इसका असर रहेगा हेयर्स पर। चलिए दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। जल्दी लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ। बने रहिए हमारे चैनल के साथ। देखने के लिए धन्यवाद।